बीजेपी पार्टी नो सालों से केंद्र पर अपनी चाप छोड़ रही है और हर तकरीवन राज्यों में उनकी सरकार बन रही थे लेकिन इंडिया कट बंधन केस जुड़ाओ होने के बाद से ही यह पहला जटका है बीजेपी को बीजेपी के सुदाकर सिंग की जो पोल खुड रहे थे मतलब की जो एकजिट पोल की जो खबरे आ रही थी और जिस तरीके से चुनाओ रिजल्ट आ रहे थे आप देखिए लगातार वो आगे बढ़ रहे थे सुरवाती दौर पे पांचवे चरण में देखा गया तो हजार कि आसपास वह आगे थे लगातार हजार दो हजार तीन जार और ऐसा समय आया बारवे चरण पर वह सीधा पंद्रह हजार वोटों से आगे चाहिए अब दिखे मनीपुर पर राहुल गांदी गये थे और जमीनी स्थर पर लोगों से बाचीत की थी वहां रुक कराये थे लो नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स नाइन न्यूस मैं तुशार आपके साथ दर्शकों 2024 के लोकसवाद चुनाव आने वाले हों 2023 में विधान सवाद चुनाव की तयारिया भी जो हैं हमारे देश में शुरू हो चुकी हैं और इसको देखते हुए अभी दो दिन पहले जिस तरीके से घोशी उप्चुनाव हुए जिस तरीके से वहां का रिजल्ट सामने आया कल और उसने ये बता दिया कि कैसे उत्तरप्रदेश में इस समय भारते जनता पार्टी का जो बविश्य है वो अब डगमगाने लगाए आपको बता देगी देश में साथ विधानसवा सीटों पर जो मतदान है वो पास सितंबर को किये गए थे जिसका कल रिजल्ट आया और जब उसका रिजल्ट आया तो खासकर जो प्रमुख विधानसवा सीट थी वो थी आपकी घोशी की उत्रप्रदेश घोशी की और वहीं इस चर्चा में हम इसी को लेकर बात करने वाले हैं, हमारे साथ हमारे सयोगी शामिल हैं अकास, इंजे हम कई सवाल करेंगे कि इसके पीछे की राजनीती को ये कैसे देखते हैं और क्या ऐसे कारण रहे हैं कि भारती जंता पार्टी को इस सीट से हाथ दोना पड़ा है और सप बड़ी जीत यहां पर दर्च किये, तो सबसे पहला सवाल में आप से ही रहने वाला है अकाश कि आप क्या सूछते हैं इस बारे में जिस तरीके से आपको बता दे दर्चको और अकाश आप भी जानते हैं कि जिस तरीके से हमारे दीश में 2024 के लोग सब चुनाब आने वाले और उसको लेकर इंडिया गडबंदन बनाएं और इंडिया गडबंदन जब से बनाए दर्चको उसके बाद से यह पहला ऐसा मौका आया है जिसमें इंडिया गडबंदन की टेस्टिंग का एक मौका आया देखा जा रहा था वो कहते हैं ना मेन मैच खिलने से पहले एक वा जीत हुई है आप देख रहे हैं कल लगातार वोटिंग जिस तरह से खुल रही थी और लगातार सुधाकर सिंग आगे बढ़ते जा रहे थे बीजेपी पार्टी के खिलाफ जो बीजेपी पार्टी नो सालों से केंद्र पर अपनी छाप छोड़ रही है और हर तकरीवन राज का लग सकता है वहीं आपको बताएं कल जिस तरीके से सुधाकर सिंग की जो पोल खुड रहे थे मतलब की जो एक्जिट पोल की जो खबरे आ रही थी और जिस तरीके से चुनाओ रिजल्ट आ रहे थे आप दिखी लगातार वो आगे बढ़ रहे थे सुरवाती दौर पे प पार्टी को बचाड़ा एक ऐसी पार्टी जो पिछले नौ साल से देश में कुंडली मार कर बैठी हुई है क्या ऐसे कारण रहे कि यहां पर सपा जो है भारती जनता पार्टी से आगे निकल यहां इस बार कारण देखने के अगर बात की जाए तो सबसे पहले यही आती है क जमीनी स्तर पर काम सपा ने जमीनी स्तर पर लोगों से जुडाव करके वो काम किये जो सायद बीजेपी इस बार नहीं कर पाई बीजेपी जी टॉंटी पर लगी रही और तमाम मुद्दों से भटकाने पर लगी रही राजनितिक मुद्दों से लोगों बटकाने लगी हिं चैनि चन्टा सिंक जड़ाओ करने का से बाशन देने से ओर तमाम बड़ी-बड़ी बात में कहने से जन्ता का जुड़ाओ नहीं होता जन्ता की बीच जाना पड़ता है और देखना पड़ता है कि आगे आनेностью समय में जन्ता क्या चाहती है। तो जिस तरीके से यहां पर दर्शुक आपको एक चीज और बता दे कि इसमें एक और बहुत बड़ा जो कारण दिखा जा रहा है कि जिस तरीके से मैं आप से जानना चाहूंगा कि इस बार इस सीट पर जो है वो माया वती न अपना कोई केंडिडिट नहीं उता रहा था और माया वती की पार्टी ये बसपा से यहां पर कोई भी कंडिड़िट अगर उतर जाता तो रिजल्ट जो है वो चौकने वाले भी हो सकते थे यानि की चेंज भी हो सकता तो तो क्या ये भी एक कारण है कि बास्पा का जो जो चैंडिडिडिट नहीं उत्रा उसका फाइदा य हुए चुनाव में से मुस्लिम वोट नहीं बलकि ठाकूर और वैस्ट बहुत सारा वोट उनको गया अगर मायावती का अगर जो कुंडिडेट उतरता तो जाहिर सी बात है कुछ वोट करते लेकिन इस बार जो एक बड़ा वोट बैंक इनको अकलेश यादव को मिला है वह अन डम नजर आ है दरेशयों का आपको बता दे कि इस सीट पर जो है वो थूर सीम Pandya आइज यहां पर उतरे थे उन्हों कर यहां पर जनता को संभूदित किया था वो यहाँ पर इस सीट पर चुनाव के लिए उत्री थी, लेकिन हुआ क्या, उसका रिजल्ट आपके सामने है, यहाँ पर बाजी मारी अखिलेश यादव और उनके चाचा शीफपाल यादव ने जिया, एक नाम यहाँ पर जो और अखिलेश यादव के साथ सामने आ रहा है, वो है उनके चाचा शीफपाल यादव, कि इस बार वो यहाँ पर अखिलेश यादव के साथ कंदे से कंदा मिलाकर परचार करते हुए नजर आए, और इन दोनों की जोड़ी ने यहाँ पर खुसी में कमाल कर दिया, जनता को बता दें कि मुखतारन सारी जो इस समय जेल में वो उसी सीट से विधायक रह चुके हैं दो बार, और उनकी भी पकड अच्छी खासी वहाँ पर मानी जाती है, उसका भी कहीं ना कहीं फाइदा जो है, वो कहा जाता है कि अखिलेश यादव को इन चुनावों में मिला है, अकाश आप से आखरी सवाल में रहने वाला है, कि जिस तरीके से इंडिया कडबंदन बना, और इंडिया कडबंदन बनने के बाद इस सीट पर इंडिया की तरफ से भी कोई कैंडिडिट नहीं था, इंडिया की तरफ से ही यहाँ पर अखिलेश यादव यह तरीके से चुनाव लड़ता है, तो इंडिया के लिए यह पहला म गढञा जाता है लिक तैंटर के हीसाप सी यू अदिली का रास्तका आजाता एक यू display तो जिस तरीकें यहां जल्टा ये पहला चुनाव था जब गडबंधन ने मिलकर चुनाव लड़ा अकलेस यादव ने आपने देखा सुधाकर सिंग ने किती बड़ी जीत हांसल कि और इसी तरह से अगर जमीनी इस तरह पर काम होता रहा और जंता से जुड़ाओ बना रहा गडबंधन का अगर हर में बिहार में ले लिए आप अगर तमाम राजियों में सरकार अपने हिसाब से बात करती रही राहूल गांदी ने भारत जोड़ो यात्रा से बहुत से लोगों समीटा एक यह भी जो है अकलेस यादव को प्लस पॉंट होता है अगर गडबंधन से वह जुड़ते हैं और अकलेस यादव और तमाम नेता लोगों के भी जुड़े रहे और जुड़ाव करते रहे तो कहीं न कहीं इस बार मोधी जी को 2024 की चुनाओं में खत्रा तो मैसूस होने वाला है तो जैसे ही यह खत्म होगा उसके बाद चुनावी जो रणनीतिया है वो खासा तेजी से बनन करनी शुरू हो जाएंगे हाला कि यह बात अलग है कि जी टुएंटी से मिलन को भी चुनावी प्रचार प्रचार के रूप में जोड़ कर देखा जा रहा है लेकिन उत्तर प्रदेश में इस चरीके कि हार यहां पर यूगय दित्तिनात को मिली है यह उनके लिए बहुत सपा ने बहुत चोटा काम किया है एक चोटी सी सीट जीती है या एक चुनाव जीती है लेकिन आपको बता दी दरशुको की कहा जाता है कि बून बून से बनता है सागर तो यह बून बून जो अब यहां पर इंडिया गड़ बंदनी खटा करने लग गया है हो सकता है कि यह झाल झाल